भूमि सर्वेक्षण करवाने के लिए आपके पास कहीं ना कहीं ज़मीन से रिलेटेड कोई ना कोई पेपर होनी चाहिए। काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जिनके दादा परदादा के नाम से ज़मीन है और उनके पास जो पेपर है वो है ही नहीं। इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आपके पास किसी प्रकार की कोई भी पेपर नहीं है तो घर बैठे आप किस तरह से अपने ज़मीन का जो पेपर है ना, वो चाहे कितना भी पुराना क्यों ना हो, निकाल सकते हैं। आपको कार्यालय जाने की आवश्यकता नहीं है। इसमें हम पेपर की बात करें तो अगर आपका ज़मीन जो है खतियानी है तो खतियान की जो कॉपी है वो कैसे निकाल सकते हैं। अगर आपका ज़मीन जो है रजिस्ट्री का है और उसका जो डीड होता है वो आपके पास नहीं है, जिसको kewala बोला जाता है, तो उसका जो नकल है वो कैसे निकाल सकते हैं। कई सारे लोग का जो है ज़माबंदी पंजी उनके पास नहीं है तो ज़माबंदी पंजी को आप कैसे जो डिजिटल फॉर्म में होता है उसको आप नकल में निकाल सकते हैं। इसके साथ ही साथ और भी आपका कोई भी दस्तावेज है जो आप निकालना चाहते हैं तो बड़ी आसानी से घर बैठे निकाल सकते हैं। हालांकि सभी लोग का जो है डॉक्यूमेंट यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन जिनका अवेलेबल होगा वो इजीली यहाँ पे निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे सभी जानकारी हमने इस वीडियो में साझा किया हुआ है, तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करेंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
सबसे पहले आपको जो है बिहार भूमि के ऑफिशियल पोर्टल पे आना होगा। यहाँ पे देखेंगे तो आपको जो है भू अभिलेख का एक पोर्टल मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। तो आपके सामने भू अभिलेख का जो पोर्टल है ना, इस तरह से खुल के आ जाएगा। यहाँ पे जो पब्लिक लॉगिन का बटन है ना, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको जो है रजिस्ट्रेशन करना होता है। अगर आपने पूर्व में रजिस्ट्रेशन कर लिया हुआ है तो अपना मोबाइल नंबर डालकर यहाँ पे सीधे लॉगिन कर सकते हैं। अभी तक आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया हुआ है तो यहाँ पे जो है नया यूजर का रजिस्ट्रेशन का एक लिंक मिलता है जिस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे एक अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, सबमिट के बटन पे क्लिक करेंगे। आपके नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया गया है, ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे, सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको जो है अपना नाम लिखना है, जैसे कि आपका फर्स्ट नेम क्या है, लास्ट नेम क्या है। यहाँ पे मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, यहाँ पे अपना जो भी डिस्ट्रिक्ट है उसका सिलेक्शन करना है कि आप जो है कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत आते हैं। यहाँ पे अपना अंचल का नेम सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे विलेज लिखेंगे, पोस्ट ऑफिस और अपना पिन कोड लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो रजिस्ट्रेशन है यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। जैसे ही रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा तो अब यहाँ पे अपना जो भी मोबाइल नंबर है उसको यहाँ पे डालेंगे, Disclaimer को एक्सेप्ट करेंगे, लॉगिन के बटन पर क्लिक करेंगे। फिर से आपके नंबर पे एक ओटीपी गया हुआ है, ओटीपी डालेंगे, सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे कौन सा डॉक्यूमेंट आपको निकालनी है उसकी जानकारी यहाँ पे आपको बताना होगा। अब इस पे आप क्लिक करेंगे तो देखेंगे तो कई सारे जो है डॉक्यूमेंट का जो नाम है ना आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख लेंगे जो भी आपको डॉक्यूमेंट निकालना है ना उसकी जानकारी आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और अपना जो भी इंफॉर्मेशन है, जैसे कि आपका कहाँ का डॉक्यूमेंट निकालना है, कौन से मौजा का, कौन से थाना का, आप यहाँ पे बता सकते हैं, ठीक है। तो बेसिकली जो सर्वेक्षण में आपका डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं, जैसे कि मान लीजिए खतियानी ज़मीन है तो आपके पास जो है खतियान की कॉपी अगर है तो लगा सकते हैं, नहीं है तो मैंडेटरी नहीं है, मैं फिर आपसे बोल रहा हूँ, ठीक है। या फिर मान लीजिए रजिस्ट्री डीड वाला ज़मीन है तो रजिस्ट्री डीड लगवा सकते हैं, या फिर रसीद भी लगा सकते हैं, या फिर उसका दाखिल खारिज हुआ है तो करेक्शन स्लिप लगा सकते हैं।
या फिर मान लीजिए आप अपना ज़माबंदी पंजी निकालना चाहते हैं, देखना चाहते हैं कि उसमें किस तरह से हमारा ज़मीन है, किन के नाम से ज़मीन है, तो वो भी आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। और भी बहुत सारे यहाँ पे डॉक्यूमेंट है जिसको आप यहाँ से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम khatiyan के बारे में आपको बता देते हैं। तो khatiyan जो है दो प्रकार का यहाँ पे दिया गया है, एक आपका रिविजनल सर्वे का khatiyan है और एक जो है कैडेस्ट्रल जो सर्वे होता है उसका khatiyan है। तो यहाँ पे देखेंगे रिविजनल सर्वे khatiyan का आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है और इस तरह से आप देखेंगे तो आपको जो है यहाँ पे कैडेस्ट्रल सर्वे khatiyan का भी ऑप्शन मिलेगा। तो मान लीजिए अगर आपका इस सर्वे वाला में khatiyan नहीं मिल रहा है तो आपको जो है जो रिविजनल सर्वे है उसमें चेक कर लीजिएगा। दोनों को आपको चेक करना है, हम हालांकि एक ही आपको चेक करना बताएंगे। तो जैसे कि मान लीजिए मुझे जो है रिविजनल का निकालना है तो मैं यहाँ पे रिविजनल ही सिलेक्ट करूँगा यहाँ पे, ठीक है। खाता खेसरा जैसे कि अंचल और मौजा का नाम आता है वो देखेंगे तो आपका कैडेस्ट्रल में नहीं आता है और कैडेस्ट्रल में जो आता है वो रिविजनल में नहीं आता है। तो आप देख लीजिए अगर मौजा आपका नहीं शो कर रहा है, अंचल नहीं शो कर रहा है, तो यहाँ पे अपने हिसाब से इसको चेंज कर लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे ऑफिस का नेम बताना है तो फर्स्ट में आपको revenue and land reform department का मिल रहा है, इसी का सिलेक्शन करेंगे तो डिस्ट्रिक्ट वाइज अपनी जानकारी को चेक कर पाएंगे। तो यहाँ पे जो भी डिस्ट्रिक्ट है इसका सिलेक्शन करेंगे, उसके बाद अपने अंचल का नेम सेलेक्ट करेंगे। ध्यान रखेंगे अंचल का नेम नहीं आ रहा है तो आप यहाँ पे एक बार जो कैडेस्ट्रल है उसको भी चेक कर लीजिएगा। फिर यहाँ पे मौजा का सिलेक्शन करना है, उसके बाद यहाँ पे थाना नंबर डालना है, ठीक है। क्योंकि साइट बहुत स्लो काम कर रहा है तो देखिए यहाँ पे जैसे कि हमने अंचल का यहाँ पे सिलेक्शन कर लिया, उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो मौजा का जो है सिलेक्शन करना होगा, यहाँ पे रिफ्रेश कर रहा है, फिर इसके बाद थाना का सिलेक्शन करना होगा, ठीक है। तो इस तरह से जानकारी भरिएगा। बाकी यहाँ पे खाता नंबर, खेसरा नंबर, पार्टी का नेम छोड़ दीजिएगा क्योंकि डालेंगे तो आपका सर्च नहीं होता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे मौजा खुल गया तो हम मौजा का सिलेक्शन यहाँ पे कर लेते हैं और फिर यहाँ पे थाना नंबर भी सिलेक्ट करने का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। थोड़ी देर वेट करेंगे तो उसके बाद यहाँ पे आपको जो है सर्च के बटन पे क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे मिल गया। अब यहाँ पे इसको हम सर्च करते हैं। अब यहाँ पे देखेंगे आपने जो भी मौजा का सिलेक्शन किया हुआ है थाना नंबर के हिसाब से, उसका जो देखेंगे यहाँ पे जो भी khatiyan है ना आपके सामने इस तरह से डिस्प्ले हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे इसको आपको देखना है तो एक पीडीएफ का आइकन है जिस पे आपको क्लिक कर देना है। तो इस तरह से आपके जो भी मौजा है ना उसका पूरा जो khatiyan होगा एक ही पीडीएफ में आपको देखने को मिलेगा। देखेंगे 735 पेजेज हैं। आप इसको नीचे करेंगे तो यहाँ पे जो भी khatiyan की जानकारी है उसको यहाँ पे दी गई है, ठीक है। तो आप यहाँ पे मैनुअली जो है आपको खोजना पड़ेगा। तो देखेंगे पहले का लिखावट यहाँ पे है, अगर आपको समझ में आ रहा है तो आप यहाँ पे खोज लीजिएगा, नहीं तो आप अपने ज़िले का जो रिकॉर्ड रूम होता है वहाँ पे भी जाकर इसको निकलवा सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपको जो है khatiyan यहाँ पे देखने को मिलेगा। पुराना से पुराना जो है khatiyan आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि आपको पढ़ने भी नहीं आएगा, ठीक है।
यहाँ पे देख सकते हैं। तो इस तरह से अपना जो खतियान है वो आपको चेक कर लेना है। कई बार क्या होता है कि अगर आपका खतियान जो है रिविजनल सर्वे में शो नहीं कर रहा है तो कैडेस्ट्रल में एक बार चेक कर लीजिएगा, हो सकता है कि उसमें आपका शो कर दे। अब यहाँ पे मान लीजिए आपको लगता है कि ये वाला मेरा खतियान है एग्जाम्पल के तौर पे, अब इसको डाउनलोड करना है, निकालना है, तो आपको जो है रिक्वेस्ट फॉर डाउनलोड के बटन पर क्लिक करके आपको जो है पेमेंट करना होगा और बताना होगा कौन सा पेज आप यहाँ पे डाउनलोड करना चाहते हैं। तो इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे 23 पेज पे हमें, तो 23 पेज को हमें डाउनलोड करना है, तो यहाँ पे हम रिक्वेस्ट दे देंगे कि हमें 23 पेज डाउनलोड करना है। आगे बताएंगे आपको जो है कैसे डाउनलोड करना है। तो इस तरह से अपना जो खतियान है वो आपको देखना है। अब यहाँ पे मान लीजिए आप अपने ज़मीन का जो ज़माबंदी पंजी है उसको देखना चाहते हैं, तो यहाँ पे ज़माबंदी पंजी आपको सर्च करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे तो आपको जो है ज़माबंदी पंजी का ऑप्शन मिलेगा और उसके बाद जो भी ऑफिस का नेम रहेगा यही रहेगा, अपना जिला, अंचल, मौजा और थाना का सिलेक्शन करेंगे, सर्च के बटन पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही ज़माबंदी पंजी को सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपने जो भी मौजा का सिलेक्शन किया हुआ है और जो भी थाना का सिलेक्शन किया हुआ है उसके अकॉर्डिंग देखेंगे तो तीन पीडीएफ ही आपको दिया गया है। सबको जो है आपको डाउनलोड करके चेक करना होगा कि आपका जो ज़माबंदी पंजी है वो कौन से पीडीएफ में है। तो इसके लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा तीनों पे, तो आपके सामने जो है इसका जो पीडीएफ ही है इस तरह से खुलने लगेगा, ठीक है। तो इस तरह से आप इस तीनों को यहाँ पे खोल लीजिएगा और आपको जो है मैनुअली यहाँ पे अपना जो भी ज़माबंदी पंजी है ना उसको आपको खोजना होगा, ठीक है। तो इस तरह से देखेंगे आपका जो ज़माबंदी पंजी है आपको देखने को मिलेगा, जिसमें आपको वॉल्यूम नंबर भी देखने को मिल जाएगा और कौन से यहाँ पे देखेंगे मौजा का है इसकी भी जानकारी यहाँ पे देखने को मिलेगा। आप यहाँ पे नीचे आएंगे तो आपका जो ज़माबंदी पंजी है इस तरह से देखने को मिलेगा, ठीक है। ये भी पीडीएफ ही आप डाउनलोड किए हुए हैं तो ये भी उसी का भाग है, इसमें भी आप चेक कर लेंगे। देखिए इस तरह से आपका रकबा भी लिखा है, वर्ष लिखा है, ठीक है, जो भी लगान वगैरह वगैरह है वो सभी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे जो भी आपके कर्मचारी के पास रहता है ज़माबंदी पंजी टू यानी कि रजिस्टर्ड टू, वो आपको यहाँ पे स्कैन करके रखा गया है, जिसको आप यहाँ से इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। ये भी वाला पीडीएफ ही आप डाउनलोड करेंगे तो इसमें भी आपको जानकारी देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह से आप अपना चेकआउट कर लीजिएगा। और मान लीजिए जिसको भी आपको डाउनलोड करना है, जैसे कि मान लीजिए आपको लगता है कि ये वाला मेरा है, ठीक है, तो यहाँ पे रिक्वेस्ट फॉर डाउनलोड के बटन पर क्लिक करके और यहाँ पे जो भी पेज नंबर है वो आपको बताना होगा और आप इसको यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। बताएंगे कैसे डाउनलोड करना है। उसके बाद यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि मान लीजिए आप अपने रजिस्ट्री डीड को निकालना चाहते हैं तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलता है नामांतरण अभिलेख। देखिए ये वाला ऑप्शन आपको चूज करना है और ऑफिस का नेम यही रहेगा, अपना डिस्ट्रिक्ट का सिलेक्शन करेंगे, अंचल का, मौजा का और थाना का। ये वाला इन्फॉर्मेशन आपको नहीं भरना है और सर्च के बटन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखेंगे तीन जो है डॉक्यूमेंट यहाँ पे सर्च हुआ है, तो यहाँ पे इसको देखने के लिए पीडीएफ पे आपको क्लिक करना होगा। तो इस तरह से आपके सामने जो पीडीएफ है ना यहाँ पे खुल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे दाखिल खर्च का जो है आदेश पत्र भी आपको देखने को मिलेगा। फिर यहाँ पे जो आपका आर हुआ था वो भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ यहाँ पे देखेंगे तो जो भी आपका रजिस्ट्री डीड है वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो कि अभी लोडिंग हो रहा है, थोड़ा सा लोडिंग हो जाने देते हैं। देखिए इस तरह से आपका जो रजिस्ट्री डीड है ना यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो इस तरह से देखेंगे आपको जो है डीड यहाँ पे देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ भी आप चेक करेंगे तो इसमें भी आपको डीड यहाँ पे देखिए रसीद भी आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। इसके साथ ही साथ इनको भी देखेंगे तो इनका भी पूरी जानकारी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो इस तरह से जो अपना डीड वगैरह वगैरह है उसको भी आप यहाँ पे निकाल सकते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे डीड आपको देखने को मिलेगा जो भी लगाया गया है। तो आप इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे रिक्वेस्ट करके जितने भी पेजेज हैं उसके लिए आपको पेमेंट करना होता है और आप यहाँ पे इसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए आपको कोई भी डॉक्यूमेंट डाउनलोड करना है तो रिक्वेस्ट फॉर डाउनलोड के बटन पर क्लिक करें तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह से इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे देखेंगे तो कुछ ऑप्शन यहाँ पे आपको बताना है। सबसे पहले तो आपको सॉफ्ट कॉपी ही मिलेगा, ठीक है, और डिजिटल सिग्नेचर के साथ आपको चाहिए तो इसका सिलेक्शन करना है, नहीं चाहिए तो आप ई वाला भी डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन कहीं लगाना है तो कहीं ना कहीं डिजिटल सिग्नेचर रहेगा तो ठीक रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपको जो है कौन सा पेज नंबर जो है चाहिए, जिसे मैंने बताया कि इसमें जो है कई सारे पेज होते हैं। तो जैसे कि मान लीजिए आपको एक पेज नंबर चाहिए तो एक लिखेंगे, दो भी चाहिए तो दो लिखेंगे, तीन भी चाहिए तो तीन लिखेंगे, कम्मा दे देके, ठीक है। इस तरह से आपको टाइप करना होगा। ध्यान रखिएगा जितना पेज का आप सिलेक्शन करेंगे उसके हिसाब से पर पेज आपको दस रुपया जो है यहाँ पे देने होंगे। जैसे कि मान लीजिए मुझे पहला पेज चाहिए तो इसके लिए हमें दस रुपया देना होगा। अगर मान लीजिए हमें दो पेज चाहिए तो उसके लिए फिर दस रुपया देना होगा। फिर यहाँ पे मान लीजिए हमें तीन पेज चाहिए तो इसके लिए हमें तीस रुपया देना पड़ेगा। तो पर पेज जो है दस रुपया आपको देना होगा और उसके बाद जो है दस रुपया सर्विस चार्ज आपको देना होगा। अब यहाँ पे सेंड एप्लीकेशन के बटन पर क्लिक करें तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है पेमेंट का ऑप्शन आएगा। पेमेंट करने के लिए आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन है जिसके माध्यम से इनका जो पेमेंट है ना वो आपको कंप्लीट कर देना है। जैसे ही पेमेंट कंप्लीट कर देंगे और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो देखेंगे यहाँ पे जो है आपका जो भी एप्लीकेशन है वो ट्रैक आप यहाँ पे कर सकते हैं। और कुछ समय के बाद देखेंगे तो यहाँ पे अप्रूवल मिल जाने के बाद आप इसको डिजिटल सिग्नेचर के साथ डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है।
तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है पूरी जानकारी आपके साथ साझा कर दिया कि आपको kewala निकालना है, खतियान निकालना है या फिर ज़माबंदी पंजी का नकल निकालना है तो किस तरह से आप निकाल सकते हैं। अब जिनका अवेलेबल नहीं है उनको जो है कार्यालय ही जाकर निकालना पड़ेगा। जैसे कि मान लीजिए आपके पास खतियान नहीं है तो खतियान मान लीजिए ऑनलाइन नहीं निकल रहा है तो उस कंडीशन में आप जो है अपने ज़िले में जाएंगे जहाँ पे एक रिकॉर्ड रूम होता है, उसके माध्यम से कुछ इनका चार्ज होता है वो देकर निकलवा सकते हैं। अगर आपका ज़माबंदी पंजी नेट पर नहीं है तो आप अपने कर्मचारी के पास जाकर देख सकते हैं। और अगर आपके पास जो kewala है वो मतलब डाउनलोड नहीं हो रहा है और है भी नहीं तो उस कंडीशन में जो भी रजिस्ट्री कार्यालय होता है वहाँ पे जाकर अपने रजिस्ट्री का जो डेट वगैरह वगैरह है बताएंगे तो वहाँ से kewala भी निकाल कर आपको उसका जो फोटो कॉपी है उपलब्ध करवा दिया जाता है। तो मैंने जो है पूरी जानकारी बताया हुआ है, फिर भी आपके मन में किसी प्रकार के कोई भी सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं।